hello dosto, swagat hai aapka ek aur nayi video mein. दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, जब आपकी video viral हो जाती है तो आपका चैनल उसके बाद भी क्यों डाउन हो जाता है। दोस्तों आपने YouTube पर सुना होगा, जब आपकी वीडियो कोई वायरल हो जाती है तो आपका चैनल ग्रो हो जाता है, आपकी वीडियो पर रेगुलर व्यूज आने लगता है और आप उससे अर्निंग करने लगते हैं। लेकिन ऐसा सभी के साथ नहीं हो रहा है। बहुत सारे लोगों की video viral गई फिर भी उनका चैनल डाउन हो जा रहा है। तो इसका कारण क्या है, क्या चीज़ें आप नहीं समझ पा रहे हैं, किस कारण से आपके चैनल पर फिर से व्यूज़ आना बंद हो जाता है। दोस्तों जैसा कि आपने देखा होगा, hania voice और सनी स्टोरी ऐसे बहुत सारे चैनल अभी बने हुए हैं जिनकी एक बार video viral गई उसके बाद उनका चैनल उठता चला गया, ग्रो होता चला गया, सब्सक्राइबर और व्यूज़ बढ़ते चले गए। तो यहाँ पे आपको समझना होगा क्या आप गलतियाँ कर रहे हैं, किस कारण से आपका उनकी तरह चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। तो इस चीज़ को जब तक आप समझेंगे नहीं तो आपकी वीडियो पर रेगुलर व्यूज़ नहीं आएगा। तो इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ क्या चीज़ें आपको सुधार करनी चाहिए, कहाँ पे आपको समझना चाहिए, कैसे आप समझ पाएंगे कि आपके चैनल में क्या कमी है, आप क्या गलतियाँ कर रहे हैं। इस चीज़ को मैं लाइव प्रूफ के साथ YouTube studio में दिखाने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग इस चीज़ को नहीं जानते हैं। तो मैंने सोचा इस पर वीडियो बनाना ज़रूरी है, जिससे ऑडियंस समझ पाएँ कि आपको सुधार क्या करना है, क्या आप गलतियाँ कर रहे हैं, क्या करके आप दोबारा से अपने चैनल पर व्यूज़ ला सकते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आज की होने वाली है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है, इस चीज़ों को ज़रूर से ध्यान से रखिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने YouTube studio को यहाँ पे ओपन कर लिया है। आपको यहाँ पे ऊपर की तीन वीडियो पर नोटिस करना है, 324 व्यूज़ पर, 612 व्यूज़ पर, 795 व्यूज़ पर। इन तीनों वीडियो को आप देखकर यहाँ पे समझ जाएंगे कि प्रॉब्लम क्या है आपके चैनल में या आपके वीडियो में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले ये समझा देता हूँ, जब भी आपकी कोई video viral जाती है तो वही आपका चैनल हो जाता है। अगर आप उस चीज़ को नहीं समझ पाएंगे तो आपका चैनल ग्रो नहीं होगा, डाउन होता चला जाएगा। सबसे पहले आपको समझना है आपकी जो video viral गई है वो किस तरह की है, उसने किस ऑडियंस को कैच किया है, किस ऑडियंस ने उसको देखा है, क्या टाइटल आपने लगाया था, क्या थंबनेल आपने लगाया था। इन सभी चीज़ों को जब तक आप नोटिस नहीं करेंगे, क्या आपकी ऑडियंस, कैसी ऑडियंस आपके चैनल पर आई थी, अगर इस चीज़ को ध्यान नहीं देंगे तो आपका चैनल नहीं ग्रो होगा। यही सबसे मेन पॉइंट है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको समझना कैसे है, क्या आपको चेंज करना चाहिए अगर आपकी वीडियो पर व्यूज नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले ये देखना आपकी ऑडियंस कौन सी है, कैसी ऑडियंस आपकी video viral होने पर आई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जो video viral गई थी बहुत ज़्यादा वायरल तो नहीं गई थी, क्योंकि यहाँ पे टेक चैनल है और इस कैटेगरी में जो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ इस पर बहुत कम ऑडियंस है, इसलिए मेरा व्यूज़ कम आता है। ये भी मेरे लिए बहुत है क्योंकि ऐसी ऑडियंस ही बहुत कम है तो व्यूज़ कितना आएगा मेरा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
जो ये फर्स्ट वीडियो है मैंने kahani channel से रिलेटेड बनाया, क्योंकि ये वीडियो मेरे चैनल पर चलती है, मुझे पता है मेरे चैनल पर यही ऑडियंस है। और इसके अलावा जो भी मैंने वीडियो बनाया होगा आप मेरे चैनल पर जाके देखेंगे व्यूज़ डाउन रहता है, सौ दो सौ व्यूज़ भी आ जाता है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि मेरी ऑडियंस जो है दूसरी है, तो मैं वही ऑडियंस को दूंगा जो ऑडियंस को मेरी पसंद है, जिससे उनका फ़ायदा हो। तो सबसे पहले अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इस पहली वीडियो को, इस पर व्यूज़ कम क्यों आया है। तो सबसे पहले इसे आपको समझना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस पर व्यूज़ कम आने का कारण मैं आपको दिखा देता हूँ। Impression click through rate, impression click through rate कितना है, 9.7। तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग 10% सी टी आर है और एवरेज व्यू ड्यूरेशन 2.30 सेकंड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब कुछ ठीक है, लेकिन यहाँ पे मुझे क्या समझ में आ रहा है, 9.7 मेरा जो इस वीडियो का सी टी आर है, क्लिक थ्रू रेट, मेरे वीडियो पर क्लिक करने का जो रेट है तो यहाँ पे बहुत कम है। इसका मतलब ये हो गया मैंने अपने थंबनेल में कुछ कमी की थी, लिखने में कुछ कमी की है, ऐसा वर्ड मैंने नहीं लिखा जिससे मेरी ऑडियंस को कैच करे या उस पर क्लिक करें। ऐसा भी नहीं मेरा थंबनेल एकदम बेकार है, ऐसा भी नहीं है, लेकिन कुछ कमी की है। और इस टाइम जो है ऐसा भी हो रहा है, यूट्यूब का एल्गोरिदम सभी के चैनल को डाउन भी कर रहा है। तो अब मैं आपको दूसरी वीडियो यहाँ पे दिखा देता हूँ जिस पर 612 व्यूज आए हैं। पुरानी वीडियो पर लगभग 9.7 यानी 10% सी टी आर था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो पर 11.3 लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट सी टी आर है, यानी मेरे इस वीडियो पर क्लिक करने का रेट बढ़ा है। मैंने यहाँ पे थंबनेल अच्छा बनाया है। कोई जब भी वीडियो को क्लिक करता है टाइटल और थंबनेल को ही देखकर क्लिक करता है कि आपकी वीडियो किस प्रकार है और यहाँ पे आपने कैसा थंबनेल बनाया है, अपनी ऑडियंस को आपने कैच किया है या नहीं। तो यहाँ पे ये दो चीज़ें हो गई, आपने देखा यहाँ पे सी टी आर बढ़ा। अब मैं आपको तीसरी वीडियो को दिखा देता हूँ, उस पर व्यूज आने का कारण क्या है, सात सौ पंचानवे व्यूज़ क्यों आया उस पर। तो ये चीज़ें आपको ध्यान से समझना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग तेरह परसेंट सी टी आर है, क्लिक थ्रू रेट तेरह परसेंट है और एवरेज व्यू ड्यूरेशन यहाँ पे कम है। मेरी वीडियो को थोड़ा कम वॉच किया गया है, लेकिन जहाँ पे सी टी आर इसका हाई है। तो आप क्या समझें कि आपको थंबनेल पर ज़्यादा जोर देना है, तभी आपका व्यूज़ बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे इसका जो व्यूज़ है सात सौ संतानवे व्यूज़ यहाँ पे आया हुआ है। यहाँ पे क्लिक थ्रू रेट 12.9 है, लगभग तेरह परसेंट है। तो आपको दो चीज़ें अब नोटिस करनी चाहिए। पहला तो अगर आपकी वीडियो पर यहाँ पे सी टी आर डाउन है, ये impression click through rate down है छः सात परसेंट है, आठ दस परसेंट है, छः सात परसेंट ही होगा अगर आपकी वीडियो गई है वायरल। तो आपको समझना क्या है कि आप उस तरह की वीडियो अपने ऑडियंस को नहीं दे रहे हैं जो उनकी पसंद है, जिस ऑडियंस, जिस वीडियो से आपकी ऑडियंस आपके चैनल पर आई है, और आप थंबनेल वैसा नहीं दे रहे हैं जिससे वो क्लिक करके आपकी वीडियो को देखें या आपका वीडियो का टॉपिक ही वही नहीं, वो नहीं है जो वो देखना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे आपको समझना होगा इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट सबसे ज़्यादा मैटर करता है। उसके बाद आपकी वीडियो भी अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो आपका इंप्रेशन जो है यूट्यूब रोक देता है। वीडियो अच्छी होनी चाहिए, इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यानी टाइटल और थंबनेल पर आपको ध्यान देना है और ऐसी वीडियो को बनाना है आपकी ऑडियंस जिसे देखना पसंद करे। तो ऐसे में कैसे समझ पाएंगे, जो पुरानी वीडियो आपकी वायरल गई है उसको देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। ध्यान से समझना होगा इन चीज़ों को, तभी आप अपनी वीडियो पर रेगुलर व्यूज़ ला पाएंगे। तो इन चीज़ों को समझकर आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं।